दोस्तो हमारे सरीर के किसी भी हिस्चे पर जब चोट लग जाती है तो हमें दर्द होता है वहीं अगर हम बात करें हमारे नाखून और बालों की तो इने काटने पर हमें दर्द का एसास भी नहीं होता है क्यूं दोस्तो आपने कभी इसकी वज़े जानने की कोशिश की है अगर दोस्तो आप ये नहीं जानते तो बने रहिए वीडियो में हमारे साथ अंत तक दोस्तो बाल और नाखून काटने पर इस वज़े से धर्द नहीं होता है क्यूंकि बाल और नाखून हमारे सरीर की मरी हुई सेल से बनते हैं नाखून और बालो को बनाने का काम हमारी स्किन करते है दोस्तो नाखून में केरेटीन पाया जाता है जो एक तरह का निर्जीव प्रोटीन है लेकिन दोस्तो आपने ये भी देखा होगा बड़ी हुए नाखून को तो काटने पर दर्द नहीं होता लेकिन जब हम इसकीन के पास से नाखून को काटते हैं तो वहाँ दर्द का एसास होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसकीन के पास के नाखून में जिन्दा सेल होती है जिनके कटने पर हमें दर्द का एसास होता है यही बात दोस्तो बालों पर भी लागू होती है बालों को उपर से काटने पर तो किसी भी तरह के दर्द का एसास नहीं होता है लेकिन दोस्तो जब बाल को उखाडा जाता है तो हमें दर्द का एसास होता है क्यूंकि दोस्तो बाल के चारो तरब जिन्दा सेल का आवरन होता ह जिसकी वज़े से हमें दर्द का अनुबव होता है तो अब दोस्तों आपको ये तो समझ आ ही गया होगा बाल और नाखुन काटने पर दर्द का एसास क्यूं नहीं होता है अगर दोस्तों आपको मेरे द्वारत दी की जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और एसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले